Hi guys, welcome you all to the channel. आज आपके लिए फिर से एक नया judgement और एक नया इन्फॉर्मेशन लेके आया हूँ जो आपको आपके प्रॉब्लम से बाहर निकाल सकता है। मैट्रिमोनियल डिस्प्यूट में देखिए होता ये है कि मैक्सिमम केसेस फाइल हो जाते हैं wife के साइड से और मल्टीपल लिटिगेशन स्टार्ट हो जाता है। बहुत सारे केसेज हो जाते हैं, बहुत सारे कंप्लेन हो जाते हैं, वेरियस अथॉरिटीज़ को wife के द्वारा कंप्लेन कर दिया जाता है। सेक्शन 125 का केस स्टार्ट हो जाता है, डीवी का केस स्टार्ट हो जाता है, वुमेन सेल में कंप्लेंट हो जाता है, 498 ए का केस हो जाता है और वेरियस केसेस कंप्लेंट स्टार्ट कर देती है wife, wife के साइड से ये सारी चीज़ें फाइल हो जाती है। जिससे होता ये है कि husband का रेपुटेशन है वो सोसाइटी में चाहे हो, बॉस के सामने हो, ऑफिस में हो, फ्रेंड्स के सामने हो, उनके सामने पूरा उसका रेपुटेशन इमेज है जो ख़राब हो जाता है। तो ये latestjudgement जो है आज मैं जो आपके सामने लेके आया हूँ वो भी इसी इशू पे बेस्ड है। और जो कोर्ट ने husband के favour में ऑर्डर दिया, जो कि मोस्ट ऑफ द केसेस में ये देखा जाता है कि husband भी सिमिलर सिचुएशन फेस करता है। तो चलिए video स्टार्ट करते हैं। video स्टार्ट करने से पहले I would like to request, अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो please subscribe the channel and video को लाइक और शेयर करना ना भूले, सो that आपके लिए जो नया judgement लेके आता हूँ, जो नया इन्फॉर्मेशन लेके आता हूँ, वो सबसे पहले आप तक पहुँचे। तो अगर बात करें इस केस की, तो husband ने सेक्शन 13, जैसा कि आप जानते हो कि section 13 hindumarriageact के अंदर में divorce का केस फाइल होता है। तो husband ने सेक्शन 13 के अंडर में, hindumarriageact के अंडर में केस फाइल करा divorce के लिए, और ट्रायल कोर्ट ने क्या किया कि वो जो पिटीशन था husband का वो डिसमिस कर दिया। तो husband जो होता है वो हाई कोर्ट जाता है। बहुत सारे लोग होते हैं कि अगर ट्रायल कोर्ट ने कोई मैटर डिसमिस कर दिया तो लोग हाई कोर्ट में नहीं जाते, उसके ऊपर वाले कोर्ट में नहीं जाते, जैसा कि नहीं करना चाहिए आपको। अगर आपका केस कोई भी ट्रायल कोर्ट से डिसमिस हो गया तो आपको हाई कोर्ट को अप्रोच करना चाहिए। अगर आपको लगता है कि आपके केस में दम है तो आपको हाई कोर्ट को अप्रोच करना चाहिए, जो कि बहुत सारे लोग नहीं करते हैं। तो husband क्या करता है कि हाई कोर्ट को अप्रोच करता है और कोर्ट दोनों पार्टीज़ की बात को सुनती है, जो मटेरियल ऑन रिकॉर्ड होता है उसको देखती है, उसको कंसीडर करती है और ये एनालिसिस पे पहुंचती है कि wife जो थी वो छो-, हर छोटी-छोटी बात पे husband के साथ झगड़ा करती थी, मार पिटाई करती थी और husband को यहाँ तक कि ये भी धमकी दिया कि तुमको झूठे केस में फंसा दूंगी। और विमेन सेल में कंप्लेन भी किया था जिसमें मदर का नाम, सिस्टर का नाम, अंकल का नाम, सारे लोग लोगों का नाम डाल दिया था, जो कि बाद में पुलिस स्टेशन में लेटर डाल के कि ये प्रोसेस मुझे आगे नहीं बढ़ाना है, लेटर डाल के पूरा ख़त्म करा दिया। तो ये सारी चीज़ें भी wife ने करा था। कंप्लेन स्टार्ट, स्टार्ट करा, फिर कंप्लेन को वापस ले लिया। Wife ने फिर एक पुलिस स्टेशन में एप्लीकेशन डाला था, पुलिस ने husband को अरेस्ट किया अंडर सेक्शन 107 51 सीआरपीसी में कंप्लेन डाला था, तो husband को अरेस्ट किया। बट जब पुलिस को, पुलिस स्टेशन ने बुलाया wife को प्रोसेस आगे बढ़ाने के लिए, मशीनरी को आगे बढ़ाने के लिए, तो wife नहीं आती है स्टेटमेंट देने के लिए। सो अथॉरिटी क्या करता है कि डिस्चार्ज कर देता है husband को, जो केस wife ने, जो एप्लीकेशन wife ने डाला होता है उससे डिस्चार्ज कर देता है। तो कोर्ट ने ये माना कि wife ने क्या किया है कि वेरियस कंप्लेन किए हैं husband के अगेंस्ट, बहुत सारे कंप्लेंट्स किए हैं जिससे husband का इमेज टार्निश होता है, husband का इमेज सोसाइटी में ख़राब होता है, उसका अपने ऑफिस में ख़राब होता है और इनफैक्ट husband को जेल भी जाना पड़ा wife के फ्रिवलेस कंप्लेंट की वजह से। तो जिससे सोसाइटी में husband का, उसके फैमिली वालों का इमेज ख़राब होता है और ये एक क्लियर कट एग्जाम्पल है क्रुएल्टी का। और जो husband wife थे दोनों सात साल से अलग रह रहे थे, तो इसे कोर्ट ने माना कि ये डेड marriage है। सो कोर्ट ने ट्रायल कोर्ट का जो ऑर्डर था, ट्रायल कोर्ट के ऑर्डर को सेट असाइड कर दिया, यानी उसे खारिज कर दिया हाई कोर्ट ने और husband के favour में कोर्ट ने divorce डिक्री है वो ग्रांट कर दिया, husband को divorce दे दिया। और अगर हम इस judgement की बात करें तो judgement है अन, Anmol Verma versus Radhika Sarin, F A number है six nine six nine oblique two thousand nineteen, five July twenty twenty two का judgement है। Punjab and Haryana high court ने ये judgement दिया हुआ है। तो आपका भी अगर कोई ऐसा प्रॉब्लम है, आप भी ऐसे कोई प्रॉब्लम फेस करें जिसमें आपकी wife ने वेरियस कंप्लेन कर दिए हैं पुलिस अथॉरिटी में या फिर दूसरे किसी अथॉरिटी में, वुमेन सेल में, तो ये सारी चीज़ें कंसिस्ट करती हैं क्रुएल्टी का। तो आप इसके बेसिस पे कोर्ट को अप्रोच कर सकते हैं और divorce ले सकते हैं, divorce डिक्री अपने favour में ग्रांट करा सकते हैं। तो I hope ये video आपको समझ में आया होगा। इस video से रिलेटेड अगर कोई भी डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। Thank you.